Hello friends, welcome to Doubtnut. Doubtnut की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। तो मैं आज स्टार्ट कर रहा हूं आपका एक बेहतरीन चैप्टर, और बिल्कुल बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो जैसे कि ट्रिग्नोमेट्री आपने अपने टर्म वन के सिलेबस में पढ़ी है। अब उन ट्रिग्नोमेट्री के जो एप्लीकेशन है बच्चों, उन एप्लीकेशन के बारे में यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है बच्चों, बहुत मजा आने वाला है। वैसे भी आपको ट्रिग्नोमेट्री अच्छे से समझ में आई गई थी, उसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो कुछ भी पढ़े थे वो सभी कॉन्सेप्ट बच्चों यहां पर आपका यूज होने वाले हैं। तो जल्दी से सारे बच्चे ज्वाइन कर लीजिए, और जितने भी बच्चे क्लास में आ रहे हैं क्लास को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और doubtnut के सीबीएसई 9 10 वाले चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। तो बच्चों अगर मैं बात करूं तो क्या-क्या टॉपिक इस चैप्टर में हम करने वाले हैं वो एक बार नजर मार लेते हैं। यहां पर बेसिकली सबसे पहले बच्चों हम जो एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री है, सबसे बड़ा जो एप्लीकेशन है यहां पर ट्रिग्नोमेट्री का जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है बच्चों आपका हाइट एंड डिस्टेंस। ओके, अब हाइट एंड डिस्टेंस से रिलेटेड कुछ आपके टर्म्स है जैसे कि line of sight, angle of elevation, angle of depression. तो इन सभी चीजों के बारे में बच्चों आपको इस लेक्चर में सीखने को मिलेगा। आपको मतलब कि इस चैप्टर का मोटा मोटा जितने भी मतलब कि जो बेसिक्स है वो सारे के सारे इस लेक्चर में बच्चों मैं क्लियर कर दूंगा, और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है या प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं वो आपको जो इसके बाद का लेक्चर आएगा उसमें मैं क्लियर कर दूंगा। तो भाई दो लेक्चर अगर आपने देख लिए ना इसके, तो आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा बच्चों। तो बहुत ही अच्छे तरीके से लेक्चर को सुनना है, कहीं पर कोई भी दिक्कत आ रही है कमेंट बॉक्स में लिख करके आप पूछ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो line of sight, angle of elevation, angle of depression, height and distance, ये क्या होते हैं सबसे पहले इनके बारे में बच्चों हम पढ़ लेते हैं। क्लियर है? तो सारे बच्चे रेडी है ना? तो अगर रेडी है तो जल्दी से लाइक बटन पर प्रेस जरूर से कर देना है और अपने फ्रेंड्स के साथ में इस क्लास को शेयर जरूर से कर दें बच्चों। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को बच्चों, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट के साथ में कि भाई doubtnut आपके लिए एक न्यू ईयर सेल लेकर के आया है, जिसमें आपको doubtnut के कोई भी आप रिवीजन कोर्सेस लेते हैं बच्चों, नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक का सभी रिवीजन कोर्सेस पर आपको 50% का डिस्काउंट मिलने वाला है बच्चों। आप कूपन कोड NY50 का यूज कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। या फिर आपको अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं zero one two four seven one five eight two five zero, इस पर आप कॉल भी कर सकते हैं, तो आपको और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन शेयर हो जाएगी। अदरवाइज आप इस कोर्स को ले सकते हैं। क्लियर है? तो आपको इन जो कोर्सेस हैं उनके जो लिंक्स हैं परचेज करने के वो आपको कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में आपको या कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन पे भी आप जाकर के देख सकते हैं। चलिए तो बच्चों सबसे पहले एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में अगर मैं बात करूं, तो जो सबसे मेजर एप्लीकेशन जो यहां पर आप पढ़ते हो टेंथ स्टैंडर्ड में वो है आपका हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है बच्चों। अब हाइट एंड डिस्टेंस किस तरीके से यूज में आता है, कैसे हम यहां पर ट्रिग्नोमेट्री बच्चों अप्लाई कर पाते हैं उसके बारे में देखते हैं। सपोज करिए बच्चों आपके पास एक इस टाइप का एक पोल है, ठीक है बच्चों, आपके पास एक पोल है, ठीक है। अब अगर आपको इस पोल की हाइट मेजर करनी है, ठीक है, है ना। अब सपोज करिए कि आप किसी पोजीशन पर, मान लो आप इस पोजीशन पर, एक सेकेंड, और मान लो आप यहां पर कहीं इस पोजीशन पर खड़े हुए हो, ठीक है, इस पोजीशन पर आप खड़े हो बच्चों, ठीक है, चलिए एक सेकेंड, इस पोजीशन पर बच्चों आप खड़े हुए हो और आप क्या कर रहे हो, यहां पर खड़े होकर के आप अपनी पोजीशन पर खड़े होकर के इस टावर को देखते हैं, ठीक है बच्चों, चलिए ओके। इस पोजीशन पर खड़े होकर के बच्चों क्या करते हो आप, इस टावर को देखते हो, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम यहां से पूछा जाए कि अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई आपको इस टावर की हाइट फाइंड करनी है, ठीक है, आपको इस टावर की हाइट फाइंड करनी है, तो कैसे आप फाइंड कर सकते हो? सपोज करो टावर बहुत ऊंचा है, ये टावर आपका बहुत ज्यादा ऊंचा है और आपको टावर की हाइट फाइंड करनी है, तो आप क्या कर सकते हो? तो आप एक छोटा सा बेसिक काम तो देख ही सकते हो ना। मान लो आप इस पोजीशन पर खड़े हो और अगर आप देखिए ये जो आपकी आईज है ना, तो ये जो बेसिकली अगर मैं बात करूं, ये आपकी जो आईज है, सपोज करो जो टावर का बेस है ना, इसके रिस्पेक्ट में ये जो डिस्टेंस आपको नजर आ रही है, ये हमारे पास सपोज करो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है बच्चों, ये आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहां पर आपको नजर आ रही होगी, ठीक है, आई के रिस्पेक्ट में, ठीक है बच्चों। और दूसरा अगर मैं आपसे बोलूं कि तो ये डिस्टेंस आप इजीली मेजर कर सकते हो टावर से आपकी जो पोजीशन है, इस डिस्टेंस को आप इजीली मेजर कर सकते हो, है ना। या फिर आप ऐसे भी समझिए, यहां पर इस कॉन्सेप्ट को इस तरीके से भी आप समझ सकते हो कि अगर कोई दिक्कत आ रही है तो मान लो आप सोच रहे हो कि सर ये हाइट के डिफरेंस क्यों है, मान लो आप सेम हाइट ले लेते हो, लेट सपोज आप यहां पर सेम हाइट ले लेते हो, तो भी हम इजीली यहां पर इसको समझ सकते हैं इस तरीके से। देखिए सपोज करो आपने यही हाइट आपने यहां पर ले ली कि इसी ग्राउंड पर एक पोजीशन है जहां पर आप खड़े हो, ठीक है, और इस तरीके से चलिए, ठीक है। अब आप क्या कर पा रहे हो, ध्यान समझिए, आपको इस टावर की हाइट फाइंड करनी है, तो सिंपली आप क्या कर सकते हो कि आप इस पोजीशन से लेकर के जहां पर आप खड़े हो और टावर कितनी डिस्टेंस पर है, ये तो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल लाइन है बच्चों, ठीक है, ये तो हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये डिस्टेंस आप इजीली मेजर कर सकते हो, क्लियर है, ये डिस्टेंस हम इजीली मेजर कर सकते हैं। दूसरा और क्या हम कर सकते हैं, सपोज करो ये इसके आईज है, तो अगर मैं आईज को सपोज करो इस तरीके से सपोज करूं, तो ये जो हमारे पास है ना, इसको हम आई के रिस्पेक्ट में इसको हम हॉरिजॉन्टल लाइन बोल सकते हैं, ठीक है बच्चों, है ना, इसको हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम हॉरिजॉन्टल लाइन बोल सकते हैं, जो कि बेस के बिल्कुल पैरेलल होगा। तो ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस बच्चों जितनी होगी ना, ये डिस्टेंस जितनी होगी उतनी ही डिस्टेंस आपकी जो आई से अगर हम देखें, आई के रिस्पेक्ट में ये पैरेलल लाइंस को अगर आप देखो तो उतनी ही डिस्टेंस आपकी ये होगी, ठीक है।
अब आप यहां पर अगर यहां पर खड़े होकर के आप ऊपर की ओर टावर के टॉप को देखते हो तो आपके आईज के साथ में ये कोई एंगल फॉर्म हो रहा होगा, ठीक है बच्चों, ये कोई एंगल फॉर्म हो रहा होगा और इस लाइन को, ये जो इमेजिनरी लाइन है, इसको हम लाइन ऑफ साइट बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? इसको हम लाइन ऑफ साइट बोलते हैं, ठीक है। तो ये लाइन ऑफ साइट आईज के रिस्पेक्ट में जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है इसके साथ में कोई एंगल क्रिएट कर रहा होगा। ये एंगल आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है बच्चों, ये एंगल आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो अगर आपसे ये बोले कि अगर आपको ये डिस्टेंस मालूम है कि बेसिकली जिस पोजीशन पर आप खड़े हो और इस पोजीशन से टावर की डिस्टेंस क्या है, ये डिस्टेंस आप इजीली मेजर कर सकते हो। और अगर आपने ये एंगल देख लिया कि ये एंगल कितना फॉर्म हो रहा है जब आप अपने आईज को टावर की ओर करते हो तो क्या एंगल फॉर्म कर रहा है आपके मतलब कि हॉरिजॉन्टल के साथ में, तो ये एंगल अगर आपने कैलकुलेट कर लिया तो इसकी हेल्प से अब आप टावर की ये हाइट बहुत ही इजीली निकाल सकते हैं कि टावर की ये हाइट क्या होगी। और इसमें हम करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का यूज, ठीक है बच्चों। मान लो आपके पास ये डिस्टेंस आपको मालूम है, ठीक है बच्चों, तो आपको मालूम है ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, तो tan थीटा इक्वल टू क्या होता है बच्चों, tan theta equal to perpendicular upon base. तो तुरंत ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का यूज करके आप यहां पर क्या निकाल पाओगे कि अगर डिस्टेंस ये मालूम है आपको तो आप इसकी हाइट फाइंड कर पाओगे। तो ये बेसिकली जो बच्चों आइडियाज हैं, ये जो निकल के आए, ये यहां पर हम ट्रिग्नोमेट्री आपका यूज करने वाले हैं। तो ये तो सिर्फ एक छोटा सा एप्लीकेशन मैंने आपको बताया। अगर आप देखें तो इस तरीके से फॉर एग्जाम्पल आपको एक बहुत बड़ा पहाड़ है, ठीक है बच्चों, उसकी हाइट मेजर करनी है, वहां पर भी हम ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर सकते हैं। या फिर बच्चों एक बहुत ऊंचा टावर है, उसकी हाइट मेजर करनी है, उसके लिए बच्चों हम ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर सकते हैं। या फिर अगर आप कहीं पर एक हेलीकॉप्टर को उड़ता हुआ देख पा रहे हो, ठीक है बच्चों, एक हेलीकॉप्टर को आसमान में कोई हेलीकॉप्टर उड़ता हुआ देख पा रहे हो, तो कितनी हाइट पर वो उड़ रहा है उसके लिए भी आप यहां पर ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर सकते हैं। तो ये सभी बच्चों अगर हम देखें तो यहां पर आपके पास क्या-क्या चीजें कॉमन आ रही हैं। एक तो बेस के साथ में हाइट कितनी है और ये डिस्टेंस। तो इस तरीके से सबसे मेजर एप्लीकेशन जो यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं वो क्या है आपका हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है बच्चों। तो हाइट एंड डिस्टेंस के बारे में आप यहां पर इस लेक्चर में सीखने वाले हैं। तो बेसिक टर्म्स यहां पर अगर हम देखें तो क्या क्या टर्म्स बच्चों निकल के आते हैं कि जब भी हम, ध्यान समझिएगा, जब भी हम पोजीशन पर खड़े होकर के किसी ऑब्जेक्ट को जो हाइट पर है, किसी ऑब्जेक्ट हाइट पर है, ठीक है, जैसे कि यहां से खड़े होकर के आपने टावर के टॉप को देखा, तो ये जो बच्चों एंगल फॉर्म होता है इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है। और ये जो लाइन आपके पास है लाइन ऑफ साइट है। तो जब आप नीचे पर खड़े होकर के कोई हाइट में कोई ऑब्जेक्ट आपके सामने, उसको अगर आप देखते हैं तो ये जो एंगल फॉर्म होता है ना हॉरिजॉन्टल लेवल के साथ में, इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? एंगल ऑफ एलिवेशन बोलते हैं। सिमिलरली अगर आप किसी हाइट पर खड़े होकर के ग्राउंड में सपोज करिए कोई ऑब्जेक्ट है, उसको अगर आप देखते हो तो क्या करोगे, अगर आप किसी हाइट पर हो और ग्राउंड पर किसी ऑब्जेक्ट को देखोगे तो आपकी जो जो देखने का विजन है वो नीचे की ओर होगा। ठीक है बच्चों, तो ये जो एंगल यहां पर क्रिएट होगा हॉरिजॉन्टल लेवल के साथ में, इस एंगल को एंगल ऑफ डिप्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? तो एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर नोट कर लीजिए कि अगर आप यहां पर खड़े होकर के इस ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन आपका बनने वाला है, और अगर मैं ऑब्जेक्ट से इस बच्ची को देखता हूं जो इस हाइट पर खड़ी है, तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनने वाला है, ठीक है बच्चों, तो ये आपका बनेगा angle of elevation, angle of elevation. ठीक है, तो बेसिकली बच्चों ये अगर आप देखें तो हॉरिजॉन्टल लेवल और ये बेस दोनों एक दूसरे के पैरेलल होंगे। ये क्या होंगे, एक दूसरे के पैरेलल। तो ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन होगा बच्चों, इस ये बच्ची जब बॉल को देखती है या बॉल से अगर इस बच्ची का एंगल ऑब्जर्व करें तो ये जो angle of elevation, angle of depression, ये दोनों क्या होंगे बच्चों, सेम होंगे। ठीक है, हाइट पर खड़े होकर के ऑब्जेक्ट को देखना, एंगल ऑफ डिप्रेशन जो बनेगा वही उस ऑब्जेक्ट से उस हाइट पर जो ऑब्जेक्ट है जिस जिससे देखा जा रहा था उस पर बाद जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा वो दोनों सेम होंगे। तो ये नीचे की ओर देख रहे हो तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है, और इस पोजीशन से जब ऊपर की ओर आप देख रहे हो तो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है। ठीक है, तो angle of depression angle of elevation के आपके इक्वल होगा। क्लियर हो गया यहां पर? ठीक है बच्चों, तो angle of depression angle of elevation के यहां पर आपका इक्विवेलेंट आएगा। चलिए, ये बेसिकली बच्चों यहां पर कॉन्सेप्ट आपका यूज होने वाला है। आइए बच्चों अब इसको हम एक बार अगर नॉर्मली हम देख लें तो ये हमारे पास आपका हॉरिजॉन्टल लेवल है। ऑब्जेक्ट अगर हाइट पर है तो एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा ये आपका, ऑब्जेक्ट अगर नीचे की ओर है तो ये आपके पास एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा। अब इस केस में जरूरी नहीं है कि एंगल ऑफ एलिवेशन और डिप्रेशन सेम हो, है ना, लेकिन यहां से देखो कि इसने इस ऑब्जेक्ट को देखा तो एंगल ऑफ डिप्रेशन, ऑब्जेक्ट से इधर की ओर देखें तो एंगल ऑफ डिप्रेशन, तो इस कंडीशन पर सेम होंगे। यहां पर तो हम ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि हाइट की ऊपर की ओर देखोगे तो एलिवेशन होगा, नीचे की ओर देखोगे तो जो एंगल होगा वो डिप्रेशन का एंगल होगा। ठीक है बच्चों, तो ये बेसिकली चीज यहां पर हमको निकल के आती है। क्लियर है, समझ में आ गया एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होगा और एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होगा, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर है बच्चों। चलिए अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर है तो अब हम स्टार्ट करते हैं इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करना। तो बेसिकली एक क्विज करते हैं, क्योंकि अभी अभी बेसिक कुछ मैंने आइडियाज आपको दिए हैं, बेसिक कुछ चीजें बताई हैं, तो जल्दी से क्विज करते हैं और क्विज का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बच्चों ये है। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में आपको आंसर लिख करके बताना है। The line drawn from the eye of an observer, the line drawn from eye of an observer to the point in the object viewed by the observer is called vertical line, line of sight, horizontal line या नन ऑफ these. क्या आंसर होगा बच्चों?
ऑब्जर्वर की आई से अगर ऑब्जेक्ट को देखा गया तो जो लाइन उसको ज्वाइन करने वाली है ना ऑब्जेक्ट के टॉप को और ऑब्जर्वर की लाइन आईज को, तो उस लाइन को हम क्या बोलते हैं? वर्टिकल लाइन बोलते हैं, लाइन ऑफ साइट बोलते हैं, या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन बोलते हैं, नन ऑफ दीज। क्या होगा? चलिए, बहुत सारे बच्चे जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही बच्चों, लाइन ऑफ साइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Line of sight. Option number B इसका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, लाइन ऑफ साइट बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपके पास, the angle formed by the line of sight with the horizontal level when the point being viewed is above the horizontal level. जिस पॉइंट को आप देख रहे हो वो हॉरिजॉन्टल लेवल से ऊपर है, तो एंगल जो बनेगा वो क्या होगा? एंगल ऑफ डिप्रेशन होगा, एंगल ऑफ एलिवेशन होगा, एंगल ऑफ साइट साइट होगा या नन ऑफ दिस? क्या एंगल होगा बच्चों, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। जो भी करेक्ट ऑप्शन है जल्दी से सेलेक्ट करिए और मुझे बताइए क्या आंसर आएगा। कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे लिख करके बताएँ क्या आंसर आने वाला है। कमेंट बॉक्स में सारे के सारे बच्चे लिख करके बताइए। वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, सबने आंसर कर लिया। चलिए, तो बिल्कुल सही है बच्चों, यानी कि जब ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टल लेवल से ऊपर है तो आपको नजरें ऊपर करनी पड़ेंगी ना, तो एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा। तो ऑप्शन नंबर बच्चों बी यहां पर इसका राइट आंसर है। क्लियर है बच्चों? Option number B angle of elevation इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है? चलिए, समझ में आ गया सभी को, कोई दिक्कत? बढ़िया है। अब आगे पर बच्चों बात करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। A tower stands vertically on the ground. भाई हाइट एंड डिस्टेंस के अगर क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है तो उसके लिए एक जरूरी चीज ये है बच्चों कि आपको फिगर ड्रॉ करना आना चाहिए। अगर आपको फिगर ड्रॉ करना आता है तो आपके लिए हाइट एंड डिस्टेंस के हर एक क्वेश्चन बिल्कुल इजी होंगे, बिल्कुल इजी। केवल फिगर ड्रॉ करिए और तुरंत आंसर फाइंड कर लीजिए। जैसे कि क्वेश्चन को देखते हैं, a tower stands vertically on the ground from a point on the ground, ठीक है, which is 50 meter away from the foot of the tower. The angle of elevation of the top of the tower is found to be 60 degree. Find the height of the tower. Suppose करो आपके पास बच्चों एक टावर है इस तरीके से, ठीक है, एक पॉइंट जो बच्चों टावर के बेस से कितनी डिस्टेंस पर है बच्चों, 15 मीटर अवे, 15 मीटर डिस्टेंस पर सपोज करो कोई पॉइंट ए है, और इस पॉइंट से जो टावर का जो टॉप है बच्चों उस पर जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनना है वो आपका 60 डिग्री है। एंगल ऑफ एलिवेशन आपका कितना बनना है बच्चों, 60 डिग्री। ओके, चलिए आपको find the height of the tower, आपको इस टावर की हाइट फाइंड करनी, सपोज करो ए बी एंड सी। तो डेफिनेटली यहां पर आप एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म होता देख पा रहे हो, ठीक है बच्चों, यहां पर आप क्या देख पा रहे हो, एक राइट एंगल ट्रायंगल यहां पर फॉर्म होता आप देख पा रहे हो। तो ये हमारा यहां पर बच्चों क्या बन गया, एक राइट एंगल ट्रायंगल आपका फॉर्म हो गया। क्लियर है, क्या बन गया यहां पर आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब देखते हैं, तो एबीसी आपके पास ट्रायंगल है, ठीक है, पॉइंट ए से टावर के टॉप का एंगल ऑफ एलिवेशन हमें मालूम है, बी से, टावर के बेस से ये जो पॉइंट है ये डिस्टेंस 15 मीटर है। आपको हाइट फाइंड करनी है। सपोज करो ये एच है। अगर आप देखो आपको बेस मालूम है, हाइट हमें फाइंड करना है। हाइट और बेस का रेशियो कहां देखने को मिलता है? आप अगर यहां पर इस एंगल के रिस्पेक्ट में देखें तो सपोज करो ये एंगल आपके पास थीटा है, तो आप जानते हैं कि tan थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस के इक्वल होता है। तो अगर आप यहां पर देखें tan 60 की वैल्यू बेटा क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर ये हमारे पास h हो गया, ठीक है बच्चों, बेस हमारे पास 15 हो गया, tan 60 की वैल्यू स्क्वायर रूट 3 होती है, तो h अपॉन 15, तो h इक्वल टू कितना आ जाएगा बच्चों, 15 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 हमको h की वैल्यू निकल करके आ गई। क्या आ गई बच्चों, 15 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 हमको h की वैल्यू निकल करके आ गई। क्लियर है? ओके, 15 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 हमको h की वैल्यू निकल के आ गई। तो बिल्कुल सिंपल सा यहां पर आपने देखा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अप्लाई हुए, ठीक है। बस आपने क्या देखा, एक छोटा सा फिगर ड्रॉ किया। फिगर ड्रॉ करना जरूरी है? हाँ बेटा जरूरी है। अगर आप फिगर नहीं ड्रॉ करोगे तो आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, होगा तो गड़बड़ भी हो सकता है। फिगर ड्रॉ करने पर क्लियरली चीजें समझ में आ जाती है। क्लियर हो गया बच्चों? अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है तो जरूर से एक बार लाइक बटन पर प्रेस सभी बच्चे कर दे, क्योंकि भाई अगर आप लाइक नहीं करोगे तो पता कैसे चलेगा कि आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। जरूर से आप लोग क्लास को लाइक जरूर से करिएगा और इस क्लास को शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर से कर देना। आगे पर बच्चों मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, An electrician has to repair an electric fault on a pole of height 5 meter. She need, यहां पर ही होना चाहिए था बेसिकली, अब इलेक्ट्रीशियन कोई गर्ल तो होनी नहीं चाहिए, खैर चलो जो लिखा है सो लिखा है। She needs to reach a point 1.3 meter below the top of the pole. अगर हम बोले तो उसको क्या है, ये सपोज करो पोल का टॉप है, उसको कितने नीचे पर पहुंच रहा है बच्चों, 1.3 मीटर बिलो, 1.3 मीटर बिलो, इतने, यानी कि टॉप से इतनी हाइट के नीचे तक उसको पहुंचना है, ठीक है बच्चों। She needs to reach a point 1.3 meter below the top of the pole to undertake the repair work. What should be the length of the ladder? अब आपको ये बताना है कि भाई अच्छा, अरे वाह, इस बच्ची, ये देखो इस बच्ची को उसको रिपेयर करना है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलिए ये बच्ची रिपेयर करने जा रही है उसको, ठीक है। तो यहां पर देख सकते हो कि what should be the length of the ladder that she should use which, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि कितनी लेंथ उसको यूज करनी चाहिए लैडर की, ठीक है बच्चों। She use Should, should use which when the inclined at an angle of 60 degree. जब उसने लैडर को ग्राउंड के साथ में 60 डिग्री के एंगल पर उसने रखा हुआ है, 60 डिग्री के एंगल पर लैडर को लगाया, अब वो बढ़िया तरीके से चढ़ के ऊपर जा रही है। वो कहां पर पहुंचना चाहती है? जो टावर का टॉप है ना उससे 1.3 मीटर नीचे पर पहुंचना चाह रही है। ठीक है बच्चों, ओके। और यहां पर when inclined angle would enable her to reach the required position. Also how far from the foot of the pole should she place the foot of the ladder. अगर हम यहां पर देखें बच्चों, एक पोल है बच्चों जिसकी हाइट कितनी थी? 5 मीटर। हमारे पास क्वेश्चन में हाइट ऑफ पोल बच्चों अगर आप देखिए तो हाइट ऑफ पोल हमारे पास 5 मीटर गिवन है। ठीक है बच्चों, हाइट ऑफ पोल हमारे पास क्या गिवन है? 5 मीटर। तो ये हाइट ऑफ पोल हमारे पास 5 मीटर है। अब इसको अगर इस पोजीशन तक पहुंचना है, बी पोजीशन तक, तो बी पोजीशन तक अगर आप देखें तो ग्राउंड से बी पोजीशन की हाइट कितनी है? टोटल हाइट 5 मीटर है, उसमें से 1.3 अगर आपने माइनस कर दिए तो हम क्या बोलेंगे कि बी से डी की जो पोजीशन है ये आपके पास क्या हो जाएगी? 3.7 मीटर हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? 3.7 मीटर। तो ये आपके पास 3.7 और ये टोटल आपके पास हाइट कितनी हो गई आपके पास 5 मीटर। क्लियर है बच्चों? टोटल हाइट हमारे पास कितनी आ गई यहां पर आपकी 5 मीटर निकल के आ गई। ठीक है, टोटल हाइट 5 मीटर और उसको 3.7 मीटर की पोजीशन तक उसको पहुंचना है। क्लियर है? यहां तक क्लियर है? चलिए अब देखते हैं बच्चों, सबसे पहले अगर हम यहां पर इस लैडर की हाइट हमें फाइंड करनी है तो ये लैडर अगर आप देखो तो ये लैडर इस पोजीशन के साथ में एक हाइपोटेनस की तरह वर्क कर रही है। ठीक है बच्चों, ये एक लैडर एक तरीके से हमारे लिए इस राइट एंगल ट्रायंगल में, क्योंकि ये इस पर परपेंडिकुलर होगा बच्चों, तो ये इसके लिए हाइपोटेनस की तरह वर्क कर रही है। तो अगर मुझे हाइट ऑफ लैडर फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है? हाइट ऑफ लैडर फाइंड करना है, तो लैडर की हाइट क्या हो जाएगी बताइए जल्दी से। सिंपल, एक सिंपल सा कि आपको हाइट मालूम है और हाइपोटेनस फाइंड करना है। आपको मालूम है बच्चों कि साइन, अगर मैं इस एंगल के रिस्पेक्ट में बात करूं तो साइन थीटा क्या होता है? साइन थीटा क्या होता है बच्चों, है ना, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। साइन थीटा क्या होता है बच्चों? परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर ये हाइट अगर हम देखें इस पोजीशन तक पहुंचने के लिए 3.7 मीटर की हाइट पर उसको लैडर एडजस्ट करना है, तो ये तो हमारे पास 3.5 हो गया। हाइपोटेनस आपको मालूम नहीं है बच्चों, और साइन थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है आपके पास? साइन 60, यहां पर आगे साइन 60। सॉल्व करते हैं बच्चों तो क्या निकल के आएगा देखिएगा, h will be equal to 3.5 upon में साइन 60 की वैल्यू स्क्वायर रूट 3 अपॉन 2, तो ऊपर पर 2 आ गया, तो 3.5 इंटू में 2 क्या बन जाएगा बच्चों?
ये हमारे पास सेवन अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री कितना आ जाएगा बच्चों, सेवन अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री हमको आ जाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों, ये हमारे पास सेवन अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री आ गया। क्लियर है, नोट कर लीजिए, सेवन अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री, या फिर आप लिख सकते हो उसको seven times square root three upon में थ्री, ये भी हम लिख सकते हैं। तो बच्चों हाइपोटेनस की जो लेंथ है ना, ये जो हाइपोटेनस, लेंथ ऑफ हाइपोटेनस अगर हम बात करें तो लेंथ ऑफ हाइपोटेनस क्या हो जाएगा, seven times square root three upon में थ्री हमारे पास लेंथ ऑफ हाइपोटेनस आ जाएगा। क्या आ जाएगा बच्चों, length of hypotenuse seven times square root three upon में थ्री निकल के आ गया। क्लियर है, seven times square root three upon में थ्री हमको लेंथ ऑफ हाइपोटेनस निकल के आ जाएगा। चलिए नोट कर लीजिए, seven times square root three upon में थ्री हमारे पास लेंथ ऑफ हाइपोटेनस हमको निकल करके आ गया। क्लियर है, चलिए ओके। अब ये तो बेसिकली हमको इसके रिस्पेक्ट में आ गया। अब आपसे नेक्स्ट में क्या पूछ रहा था कि भाई how far from the foot of, यहां पर फ्रॉम होना चाहिए, एम होना चाहिए, कट गया शायद। How far from the foot of the pole should be, should she place the foot of the ladder, मतलब कि कित, पोल के फुट से कितनी डिस्टेंस पर उसको ये जो लैडर है उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। ये डिस्टेंस अगर यहां पर फाइंड करनी है, ठीक है बच्चों, ये डिस्टेंस अगर यहां पर हमें फाइंड करनी है तो अब आप देख सकते हो कि परपेंडिकुलर आपको मालूम पड़ गया कि 3.7 मीटर है, ठीक है बच्चों, और अब आपको बेस फाइंड करना है, ठीक है बच्चों। तो यहां पर अगर आप देखिए तो ठीक है, तो यहां पर बच्चों हम क्या देख सकते हैं, सिंपल परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहां पर अगर आप देखिए तो tan थीटा इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। तो tan 60 हो गया बच्चों, ये बन गया आपके पास tan 60। परपेंडिकुलर की लेंथ आपके पास 3.7 है और बेस आपको b यहां पर फाइंड करना है। तो बच्चों ये क्या हो जाएगा, b इक्वल टू 3.7 अपॉन में आपका tan 60 और ये बन गया 3.7 अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री। सॉल्व करेंगे तो इक्वल टू क्या आ जाएगा बच्चों, यहां पर सॉल्व करिए तो बच्चों ये हमारे पास लिख सकते हैं 3.7 स्क्वायर रूट थ्री अपॉन में थ्री, ठीक है बच्चों। ये हमारे पास क्या आ जाएगी आपके पास, पॉइंट डी से कितनी डिस्टेंस पर लैडर को एडजस्ट किया गया, ये हमको ये डिस्टेंस आ जाएगी, ठीक है बच्चों, जो कि हमारे पास बेस है, ठीक है बच्चों। यानी कि अगर मैं बोलूं तो सी डी हमारे पास आएगा 3.7 स्क्वायर रूट थ्री अपॉन में थ्री, ठीक है बच्चों। सी डी इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास, 3.7 स्क्वायर रूट थ्री अपॉन में थ्री हमको लैडर की लेंथ, यानी कि लैडर को टावर के बेस से फुट से कितनी डिस्टेंस पर रख रखा गया है, ये आ गई। उसके बाद आपने यहां पर बीसी फाइंड कर लिया, हाइपोटेनस मतलब कि बीसी, तो बीसी बच्चों आपने यहां पर निकाल ही लिया है कि seven times square root three upon में थ्री निकल के आ जाएगा। क्लियर है बच्चों। चलिए तो ये भी बीसी आपके पास लैडर की लेंथ भी आ गई और लैडर को कितनी डिस्टेंस पर एडजस्ट करना है ये भी निकल के आ गया। तो बेसिकली यहां पर अब कई सारे बच्चों के मन में डाउट्स आते हैं। डाउट क्या आप लोगों के मन में आते हैं? बहुत सारे बच्चे डाउट पूछते हैं कि सर हमें समझ नहीं आता कि साइन थीटा कब अप्लाई करना है, कॉस थीटा कब अप्लाई करना है, टेन थीटा कब अप्लाई करना है, साइन कॉस टेन कब कब अप्लाई करने हैं। देखो बेटा, एक सिंपल सी बात आपको मालूम है कि राइट एंगल ट्राइंगल में अगर आप देखते हो तो इसको हम परपेंडिकुलर, इसको बेस, इसको हाइपोटेनस बोलते हैं, ठीक है। अब आपको यह देखना है, आपको बेसिकली साइन कॉस टेन में मालूम है कि साइन थीटा क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse, cos theta होता है base upon hypotenuse, tan theta होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये आपको अच्छे तरीके से मालूम है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है बेटा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना, ये अच्छे से मालूम है, है ना। तो जो बच्चों को मेजरली डाउट यहां पर आते वो ये है कि सर समझ नहीं आ रहा कि साइन कॉस टेन कब कब अप्लाई करना है, है ना। तो ध्यान से अब समझना, ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता रहा हूं मैं कि भाई राइट एंगल ट्रायंगल में आपको ये चीजें मालूम है, साइन कॉस टेन के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आपको मालूम है। अब आप दिमाग लगाओ कि अगर आपको सपोज करो बेस फाइंड करना है, है ना, आपको ये देखना है कि आपको ये डिस्टेंस फाइंड करनी है, कभी भी बेस फाइंड करना है, तो बेस कब कब फाइंड कर सकते हो? बेस फाइंड कर सकते हो जब tan theta perpendicular upon base हो या cos theta base upon hypotenuse. तो अब बेस फाइंड करने के लिए क्या गिवन होना जरूरी है? अगर हाइट गिवन होगी तो tan थीटा अप्लाई करेंगे, अगर हाइपोटेनस गिवन होगा तो कॉस थीटा अप्लाई करेंगे। समझ रहे हो ना? अगर हाइट गिवन होगी तो tan थीटा अप्लाई कर दोगे, अगर हाइपोटेनस गिवन है तो आप कॉस थीटा अप्लाई कर दोगे। क्लियर है? समझ में आया? अब सपोज करो आपको परपेंडिकुलर फाइंड करना है, परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर कब फाइंड कर सकते हो? या तो साइन थीटा के रिस्पेक्ट में या तो टेन। अब अगर बेस गिवन है तो टेन अप्लाई करोगे, अगर हाइपोटेनस गिवन है तो साइन अप्लाई करोगे। तो बस आपको दिमाग में लॉजिक यही तो लगाना है कि भाई परपेंडिकुलर हमें कौन सा गिवन है, हमें गिवन क्या है। पहली बात तो फाइंड क्या करना है, पहली बात तो ये देखो फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस, बेस, इनमें से कुछ फाइंड करना होगा और गिवन आपके पास कुछ होगा, ठीक है। गिवन अगर इनमें से कुछ फाइंड करना है तो उसके अलावा कोई दो गिवन हो, एक आपके पास गिवन होगा। परपेंडिकुलर फाइंड करना है तो हाइपोटेनस गिवन होगा या बेस गिवन होगा, तो कुछ गिवन होगा। तो जो रेशियो बन गया, जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हम यूज कर पाएंगे उस कंडीशन में, वो हम अप्लाई कर देंगे। यहां पर आपने देख लिया कि भाई आपको सिंपल सी बात ये फाइंड करना है, ये गिवन है आपके पास, तो सिंपल टेन अप्लाई कर दो। ये गिवन है आपके पास, हाइपोटेनस फाइंड करना है, मतलब कि साइन अप्लाई कर दो, आंसर आ गया। क्लियर? तो इस तरीके से बच्चों हमें यहां पर सोचना होता है कि कैसे हम देखें। क्लियर समझ में आ गया? कोई डाउट? बढ़िया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। एन ऑब्जर्वर 1.5 मीटर टॉल, इस ऑब्जर्वर की हाइट कितनी है बेटा? 1.5 मीटर है। क्लियर है बच्चों?
Is 28.5 metre away from a chimney. इस चिमनी से अगर बोला जाए तो 28.5 मीटर अवे है, 28.5 मीटर चिमनी से अवे है, ठीक है। The angle of elevation of the top of the chimney from her eyes, इसकी आई, आईज के साथ में देखा जाए तो चिमनी के टॉप से जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो आपका 45 डिग्री है। What is the height of the chimney? Chimney की हाइट पूछ रहा है, चिमनी की ये टोटल हाइट आपसे पूछ रहा है, ठीक है बच्चों, ध्यान से समझिएगा। अभी सिर्फ आप ये समझो कि यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस 28.5 है, तो इसकी आईज के साथ में जो हॉरिजॉन्टल लेवल है, ये जो हॉरिजॉन्टल लेवल है, ये हॉरिजॉन्टल लेवल की डिस्टेंस भी कितनी होगी, ये भी तो आपके पास 28.5 मीटर ही होगी। कितनी होगी? 28.5 मीटर ही होगी। पक्का से क्लियर है कि नहीं? ठीक है, ये क्या होगा आपके पास 28.5 मीटर ही होगा। चलिए, तो ये आपके पास 28.5 हो गया, ध्यान समझिएगा ये 28.5। अब आपको यहां पर देखना है, हम अगर सपोज करो कि इसके हॉरिजॉन्टल लेवल से इस टावर की अगर मैं हाइट को सपोज करी एच बोल दूं, हॉरिजॉन्टल लेवल से इस टावर की इतनी पोजीशन की हाइट को अगर एच बोल दूं, तो आप यहां पर ट्रायंगल ले सकते हो ए ई डी। ट्रायंगल आप यहां पर ले सकते हो क्या बच्चों, ए ई और डी। तो ए ई डी ट्रायंगल में अगर आप देखिएगा, ध्यान समझिएगा, ट्रायंगल आप यहां पर कौन सा ले सकते हो, यहां पर आप ट्रायंगल ले सकते हो बच्चों आप ए ई डी को। एक सेकेंड, चलिए पेन देख रहे हो, पेन भी उड़ता उड़ता अपने आप जा रहा है। तो बच्चों यहां पर ध्यान से देखिएगा, ये आपके पास ट्रायंगल अगर आप लेते हैं यहां पर ए ई एन डी को, ए ई डी ट्रायंगल को अगर आप लेते हैं तो ए ई डी ट्रायंगल में आप देख सकते हैं कि ये हमें फाइंड करना है, ये क्या हाइट है और ये हमारे पास बेस है जो कि गिवन है। तो बताइए हाइट और बेस का रेशियो क्या बना, टेन बना। तो आप देख सकते हैं कि टेन थीटा जो होता है वो हमारे पास ए ई अपॉन में आप देख सकते हैं जो डीई है उसके रेशियो के इक्वल होगा, और थीटा की वैल्यू 45, तो tan 45 equal to A E upon में आपके पास डीई हो गया, और डीई की वैल्यू 28.5 है। क्लियर है? डीई की वैल्यू जो बीसी की वैल्यू है उसके बराबर होगी क्योंकि पैरेलल है, तो 28.5। तो बताइए बच्चों tan 45 की वैल्यू कितनी होती है, 1, तो AE इक्वल टू हमारे पास 28.5 आ गया। कितना आ गया बेटा, AE इक्वल टू, यानी कि AE इक्वल टू आपके पास 28.5। समझ गए? एक तरीके से समझ लो, AE की लेंथ, यहां पर आपको H लिखने की जरूरत नहीं है, कोई फायदा नहीं होगा। चलो, तो AE की लेंथ बच्चों हमारे पास कितनी आ गई, ये आ गई 28.5। अब अगर मैं हाइट ऑफ टावर फाइंड करना है, ध्यान समझिएगा, अगर आपको हाइट ऑफ टावर फाइंड करना है तो बताइए 28.5 तो इस पोजीशन से लगा करके यहां तक की हाइट हो गई, ठीक है, मतलब कि AE। अब अगर आपसे पूछे कि E से लेकर के B तक की हाइट कितनी है, तो जितनी इस बच्ची की हाइट है, ठीक है, उतनी ही यहां पर आपकी हाइट है बच्चों। क्लियर है? जितनी इस बच्ची की हाइट है उतनी ही यहां तक की हाइट है बच्चों। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये आपके पास EB प्लस में EB के इक्वल आ जाएगा। तो 28.5 ये हो गया, और EB की अगर आप बात करो तो ये 1.5 है, तो ये हमारे पास 1.5 और ऐड कर दिया, तो 28.5 प्लस में 1.5 कितना बन गया बच्चों, आपके पास 30 मीटर। तो हमारे पास हाइट ऑफ टावर क्या निकल के आ गया बच्चों, 30 मीटर। इसका राइट आंसर है, जल्दी से नोट कर लीजिए। हाइट ऑफ टावर बच्चों क्या निकल के आ गया, हाइट ऑफ टावर हमारे पास 30 मीटर यहां पर आपका निकल के आ गया। क्लियर है? जल्दी से एक बार नोट कर लो, फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं। चलिए बहुत ध्यान से समझिएगा बच्चों, ये पूरी चिमनी है, ये एक बच्ची है जिसकी हाइट 1.5 मीटर, ये इस टावर को देखती है, एंगल ऑफ एलिवेशन आईज के साथ में 45 डिग्री, तो ये हॉरिजॉन्टल लेवल हो गया, ठीक है। अब बोल रहा है कि बेस के साथ में इस बच्ची की जो डिस्टेंस है वो 28.5, तो जितनी डिस्टेंस ये उतनी ही डिस्टेंस ये वाली हो गई, तो ये भी 28, ये भी 28.5 हो गई। हमने पहले तो इस पोजीशन से ये हाइट हमने मेजर कर ली, जो कि हमको निकल के आ गई आपकी ए से ई की डिस्टेंस आपके पास। देखो यहां पर एरो बन रहा है बेटा, तो ये ए से ई की पोजीशन हमारे पास 28.5, यहां पर आपको एरो इससे दिखा देता हूं, देखना ये हमको एरो बन रहा है कि ये पोजीशन के साथ में जो ई है हमारे पास ये निकल के आ रहा है, ठीक है बच्चों, ये पोजीशन के साथ में, ठीक है। तो ये हमारे पास ट्रायंगल आपका AED बनता है, ये वाला ट्रायंगल, ठीक है, ये ट्रायंगल आपका बन रहा है, ठीक है। तो इसके रिस्पेक्ट में आपने AE निकाल लिया। अब EB, EB बेसिकली वही होगा जो CD के इक्वल है, ठीक है बच्चों। तो ED वही होगा आपका, एक सेकेंड, EB वही होगा आपका जो कि आपके पास CD है, जो कि 1.5 है, ये और इसमें हम यहां पर ऐड कर देंगे तो टोटल हाइट हमारे पास 30 मीटर आ जाएगी। कितनी आ जाएगी बेटा, 30 मीटर आपके पास टोटल हाइट आ जाएगी। क्लियर है? जल्दी से बताइए समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताइए। अगर समझ में आ गया है तो जल्दी से एक बार क्लास को लाइक जरूर से कर दे, ठीक है बच्चों, क्लास को लाइक जरूर से कर देना और शेयर जरूर से करिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, from a point P on the ground, किसी ग्राउंड पर कोई पॉइंट P है on the ground, the angle of elevation of the top of a 10 metre tall building is 30 degree.
यहां से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो क्या बन रहा है बच्चों, 30 डिग्री का एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है ये बिल्डिंग के टॉप से इस ग्राउंड के साथ में, ठीक है बच्चों। A flag is hoisted at the top of the building, एक फ्लैग को होस्ट किया गया है बिल्डिंग के टॉप पर building, and the angle of elevation of the top of the flag staff from point P is 45 degree. ये जो टोटल एंगल यहां से बन रहा है बच्चों, ठीक है, ये आपका 45 डिग्री का एंगल ऑफ एलिवेशन है। Find the length of the flag staff, आपको इस फ्लैग स्टाफ की लेंथ फाइंड करनी है, ठीक है बच्चों। And the distance of the building from the point P, इस पॉइंट ए से बिल्डिंग की डिस्टेंस क्या है बच्चों, ये हमें फाइंड करना है। तो बेसिकली यहां पर अब आप कहोगे सर कोई भी लेंथ हमको गिवन नहीं है, हमको यहां पर कोई भी लेंथ गिवन नहीं है, तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करें। देखो बेटा ध्यान से समझना, सबसे पहली बात अगर आप यहां पर देख सकते हैं वो आपको क्या नजर आ रही है कि ये जो टोटल हाइट आपके पास है ना, ध्यान समझिएगा, अगर हम ये देखें एक बार ट्रायंगल आप देख पा रहे हैं यहां पर, ट्रायंगल अगर आप देखो डीएपी को, ट्रायंगल अगर आप यहां पर डीएपी को ऑब्जर्व करिए, ठीक है बच्चों, ट्रायंगल अगर आप यहां पर डीएपी को अगर आप ऑब्जर्व, दोनों हम लेकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं डीएपी ट्रायंगल की बात करूं, डी जो कि फ्लैग का टॉप है ट्रायंगल में, तो आप इस एंगल के रिस्पेक्ट में अगर आप देखें, ये कौन सा एंगल है बच्चों, ध्यान समझिएगा, ये ये एंगल 45 डिग्री है, तो हम देख सकते हैं कि जो tan 45 होगा वो क्या होगा, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या है आपके पास, डीए है, परपेंडिकुलर आपका क्या है, डी से ए की पोजीशन अपॉन में बेस, और बेस क्या है बच्चों हमारे पास एपी, तो डीए अपॉन में एपी के इक्वल आएगा, पक्का डीए अपॉन में एपी के इक्वल आ जाएगा, ठीक है बच्चों। तो अब आपको मालूम है कि tan 45 की वैल्यू कितनी होती है, 1, तो 1 इक्वल टू डीए अपॉन में आपका एपी आ गया बच्चों। अब सॉल्व कर लीजिए, तो यहां से डीए इक्वल टू आपके पास एपी निकल के आ गया, डीए इक्वल टू क्या आ जाएगा बच्चों आपके पास एपी, यानी कि ये जो डी से ए की पोजीशन है, ये जितनी टोटल हाइट है वो हमारे पास ए से पी की position, DA equal to AP आ गया। अब सेकेंड राइट एंगल ट्रायंगल कहां पर बनता दिख रहा है, सेकेंड राइट एंगल ट्रायंगल आप देख पा रहे हो ट्रायंगल बी ए, ये राइट एंगल है आपका, ठीक है, बी ए पी में ट्रायंगल अगर आप यहां पर बी ए पी को ऑब्जर्व करें, ठीक है बच्चों। अब अगर आप यहां पर ट्रायंगल बी ए पी को ऑब्जर्व करेंगे तो यहां पर अब आप देख पा रहे हो कि जो tan थीटा होगा वो क्या होगा बच्चों, बी ए अपॉन में आपके पास एपी के इक्वल होगा, बी ए अपॉन में एपी के। अब देखिए tan थीटा की वैल्यू होती है वन अपॉन स्क्वायर रूट थ्री और ये हो गया बी ए अपॉन में एपी, तो सॉल्व करिए एपी इक्वल टू आपके पास आएगा बी ए स्क्वायर रूट थ्री। क्या आ जाएगा बच्चों, एपी इक्वल टू आपके पास आएगा बी ए स्क्वायर रूट थ्री। चलिए नोट कर लीजिए, एपी इक्वल टू क्या आ जाएगा बच्चों, एपी इक्वल टू आ जाएगा हमारे पास B A square root three के इक्वल। क्लियर है यहां तक? चलिए, तो AP equal to B A square root three हमको निकल करके आ गया। चलिए, सबसे पहले अगर फ्लैग स्टाफ की डिस्टेंस फाइंड करनी है तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि बीडी इक्वल टू हमारे पास क्या होगा, फ्लैग स्टाफ बीडी की डिस्टेंस जो होगी वो हमारे पास एडी, एडी माइनस में अगर आप देखिए, ध्यान समझिएगा बच्चों, और कोई डिस्टेंस यहां पर गिवन तो नहीं है ना, 45 डिग्री, ओके ओके ओके, चलिए कोई बात नहीं। ओके, बिल्डिंग की हाइट बेसिकली यहां पर आपके पास 10 मीटर हाइट गिवन है, 10 metre tall building is 30 degree. Basically बच्चों हमको बिल्डिंग की हाइट यहां पर 10 मीटर गिवन है, क्या गिवन है, 10 मीटर। तो अब यहां पर एक काम आप कर सकते हो, चलो ये तो हाइट हमारे पास गिवन है, बी किसकी हाइट गिवन है बच्चों, बी ए हमारे पास 10 मीटर गिवन है, तो एपी बता दो, एपी कितना आ जाएगा, 10 इंटू में स्क्वायर रूट थ्री। क्लियर है बच्चों, क्योंकि आपके पास गिवन है कि B A equal to 10 metre tall, तो बिल्डिंग की हाइट तो गिवन थी, ये हमने मिस कर दिया था, आप नोट कर लो। तो बिल्डिंग की हाइट हमारे पास 10 मीटर गिवन है बच्चों, ठीक है। तो एपी इक्वल टू 10 मीटर, अगर आपको एपी निकल के आ गया तो आप बता सकते हो यहां पर कि जो एडी है, जो एडी है वो भी एपी के इक्वल आ जाएगा। तो एडी इक्वल टू एपी, ये भी क्या बन जाएगा बच्चों हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो एडी इक्वल टू हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री बन गया। अगर मैं आपसे ये पूछूं लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ क्या बनेगा, length of flag staff, length of flag, ठीक है बच्चों, लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ अगर मैं फाइंड करना है, चलिए तो क्या बनेगा बच्चों, टोटल यहां से लेकर के यहां तक की हाइट, मतलब कि आपके पास एडी हो गई, इसमें से आपने माइनस कर दिया ये बीए की हाइट को, माइनस का बीए, तो ये बन गया हमारे पास 10 टाइम्स स्क्वायर रूट थ्री माइनस में 10, तो 10 को कॉमन ले लो तो आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री माइनस में 1। तो ये बच्चों हमारे पास आंसर आ गया। कितना आ गया बच्चों, 10 इंटू में स्क्वायर रूट थ्री माइनस में 1 हमारे पास निकल के आ गया। किसकी, लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ। तो लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ भी आ गया और आपको ये भी मालूम पड़ गया कि भाई एपी डिस्टेंस कितनी आएगी, है ना, पोजीशन ए से पी की डिस्टेंस भी कितनी आ गई बच्चों, तो एपी भी हमारे पास यहां पर 10 स्क्वायर रूट थ्री, तो ये भी आंसर है और ये भी, ठीक है। Length of flag staff 10 into square root three minus one, और एपी की लेंथ हमारे पास कितनी आ रही है, एपी हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री मीटर। Clear है, नोट कर लीजिए, एपी हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री मीटर हमको निकल के आ गया। क्लियर है, एपी हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री मीटर हमको निकल के आ गया। क्लियर है, चलिए आ गया बच्चों समझ में? ठीक है, एपी की वैल्यू हमारे पास 10 स्क्वायर रूट थ्री मीटर हमको निकल करके आ गया। क्लियर है? चलिए सिंपल, ओके। तो इस तरीके से ये सारी चीजें बच्चों यहां पर हमको निकल के आता है। ओके चलो, तो बेसिकली अगर आपको किसी को भी यहां पर कोई भी डाउट आ रहा है, सिंपल है ना कि पहले तो हमने यहां पर ये निकाला कि एडी और एपी दोनों आपका इक्वल है, ये पहला रिलेशन निकल के आ गया पहले राइट एंगल से, और दूसरा बीपीए ट्राइंगल को लेकर के आपने इस तरीके से सॉल्व कर दिया। तो यहां पर आप देख सकते हो कि बीए हमारे पास गिवन था of the top of a 10 metre tall building. ठीक है, 10 मीटर टॉल बिल्डिंग की हाइट कितनी है, ये हाइट आपके पास 10 मीटर गिवन है, तो इसको यूज कर लिया तो आपके पास ये निकल के आ गया। ठीक है, चलो समझ में आ गया बच्चों, कोई डाउट? अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। The shadow of a tower standing on a level ground is found to be 40 meter longer when the sun's altitude is 630 degree. Then when, when it is 60 degree, find the height of the tower. Suppose करो बच्चों आपके पास एक टावर है, यहां पर समझिएगा, सपोज करिए आपके पास एक टावर है AB, ठीक है। अब एक टाइम पर जब एंगल ऑफ सन है, सन का एल्टीट्यूड कुछ इस पोजीशन पर है, तो बच्चों जो एंगल ऑफ एलिवेशन वो आपका सपोज करो यहां पर क्या बनना है, ये एंगल ऑफ एलिवेशन सपोज करिए यहां पर आपका, एक सेकेंड, ये आपका 60 डिग्री बन रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, सन का एल्टीट्यूड थोड़ा सा डाउन हो गया, सन का एल्टीट्यूड यहां से इस पोजीशन पे पहुंच गया। तो अब एंगल ऑफ एलिवेशन अगर हम शैडो के रिस्पेक्ट में देखें तो अब एंगल ऑफ एलिवेशन यहां पर 30 डिग्री हो गया। कितना बन गया बच्चों, 30 डिग्री। हमको बोला है इन दोनों कंडीशन पर, ये सपोज करो कोई पॉइंट आपका डी है, ठीक है, तो शैडो की लेंथ कितनी बढ़ गई, बोल रहा है the shadow of a tower standing on level ground is found to be 40 metre longer, 40 metre longer when the sun's altitude is 30 degree. ठीक है, 60 डिग्री से 30 डिग्री होने पर जो आपका शैडो की लेंथ है वो 40 मीटर लॉन्गर हो गई। मतलब कि ये जो लेंथ आपके पास इतनी लेंथ है ना, यहां से लेकर के यहां तक, यानी कि इस पोजीशन से जब 60 था तो जब 60 से 30 पहुंच गया तो शैडो, ऑब्वियस ही बात है, ध्यान से समझिएगा, यहां पर एक बहुत ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब बच्चों लेंथ ऑफ शैडो जब आपकी इंक्रीज करती है तो सन का जो एल्टीट्यूड है वो क्या होगा, सन जितना ऊपर होगा एंगल ऑफ जो शैडो की लेंथ है वो छोटी होगी, सन जितना नीचे जाता जाएगा शैडो की लेंथ क्या होती जाएगी बच्चों, बड़ी होती जाएगी। ठीक है बच्चों, तो दिन के समय पर आप देखते हो कि जब सूरज बिल्कुल सिर के ऊपर होता है तो शैडो की लेंथ क्या होती है, छोटी होती है। फिर जैसे जैसे शाम होती आती है सूरज पीछे जाता जाता है तो उस कंडीशन पर क्या होता है, हमारे पास शैडो की लेंथ इंक्रीज होती जाती है। क्लियर है बच्चों? चलिए अब आपको यहां पर फाइंड करना है, find the height of the tower. आपको इस टावर की हाइट ए बी हमें यहां पर फाइंड करना है, ठीक है बच्चों, टावर की हाइट हमें ए बी यहां पर फाइंड करना है। चलो तो बेसिकली बच्चों अगर आप यहां पर ट्रायंगल लेते हो, यहां पर A B D right angle B है, तो ए बी डी ट्रायंगल में अगर मैं बात करूं तो tan 60 इक्वल टू क्या होगा, tan 60 अगर आप अप्लाई करोगे तो क्या होगा, ए बी अपॉन में बी डी के इक्वल, ए बी अपॉन में बी डी के इक्वल, ठीक है बच्चों। तो यहां से अगर आप देखो तो tan 60 के वैल्यू स्क्वायर रूट थ्री, तो ए बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, ए बी इक्वल टू आ जाएगा बी डी इंटू में स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है बच्चों, A B equal to B D into में स्क्वायर रूट थ्री आ जाएगा। क्लियर है यहां पर? चलिए अब अगर मैंने दूसरी बार ट्रायंगल आपका ले लिया ए बी, सपोज करिए कोई पॉइंट सी है, ठीक है बच्चों, सपोज को ट्रायंगल ले लिया मैंने ए बी आपका सी, तो अब अगर हम यहां पर देखें तो tan थर्टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, tan thirty degree equal to बन जाएगा आपके पास ए डी अपॉन में आपके पास बी सी अपॉन में आपके पास बी सी। tan थर्टी की वैल्यू बच्चों क्या हो जाएगी यहां पर, ये बेटा ए बी ही रहे, ये ए बी ही रहेगा। अब देखना बी सी और ये वन अपॉन स्क्वायर रूट थ्री, तो बी सी इक्वल टू आपके पास आएगा स्क्वायर रूट थ्री टाइम्स आपका ए बी। चलिए ये हमारे पास बी सी आ गया, ठीक है बच्चों, ये ए बी आ गया और ये हमारे पास बी सी आ गया। क्लियर। अब अगर आप यहां पर देखिए ध्यान से, या फिर आप यहां पर ऐसे भी लिख सकते हो कि ए बी इक्वल टू, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो कि ए बी इक्वल टू आपके पास बी सी अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, बी सी अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री। क्लियर। चलिए ए बी इक्वल टू आप क्या लिख सकते हो, बी सी अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री। तो अगर हम बच्चों यहां पर ध्यान से समझिए इस चीज कॉन्सेप्ट को कि यहां पर ए बी इक्वल टू क्या आ रहा है, बी डी स्क्वायर रूट थ्री, तो दोनों को अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर वन बोलूं, इसको इक्वेशन नंबर टू, तो वन और टू को अगर मैं इक्वल कर दूं, क्योंकि एल एच एस दोनों के इक्वल हैं, तो क्या बनेगा बच्चों, ध्यान समझिएगा, बीसी अपॉन में square root three equal to BD times square root three, ठीक है बच्चों। अब आप देखिएगा तो बीसी इक्वल टू बनेगा BD square root three into में स्क्वायर रूट थ्री, तो बन गया आपके पास थ्री टाइम्स बीडी। अब मुझे बताइए कि बीसी क्या है, बीसी आपके पास इक्वल टू है बीडी प्लस में आपके पास सीडी के, ठीक है, और इक्वल टू आपके पास ये बन गया थ्री टाइम्स बीडी। अब आप मुझे बताइए सीडी कितना मालूम है, सीडी आपको मालूम है कि ये सीडी हमारे पास 40 है, तो बीडी प्लस में 40 equal to three times BD, BD को इधर पर ले जाओ बच्चों, तो two times BD equal to आ जाएगा 40, तो बीडी इक्वल टू आ जाएगा आपके पास कितना बच्चों, 20 मीटर। बीडी इक्वल टू क्या आ जाएगा बच्चों, 20 मीटर। तो यहां से हमको बीडी इक्वल टू 20 मीटर निकल करके आ गया। क्लियर है बच्चों, नोट कर लीजिए।
BD equals to 20 metre यहां से हमको निकल करके आ गया। अब जब BD हमारे पास 20 मीटर आ गया तो हमसे क्या पूछा गया यहां पर, ठीक है, find the height of the tower. तो टावर की हाइट अगर हम देखें तो AB है और AB हमारे पास 20 BD स्क्वायर रूट 3 है, तो AB की वैल्यू कितनी आ गई, BD इंटू में स्क्वायर रूट 3, BD की वैल्यू 20 पुट कर दो तो 20 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 मीटर। ये बेसिकली बच्चों हमको AB निकल के आ गया। क्या आ गया बच्चों, AB हमको 20 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 मीटर हमको निकल करके आ गया। क्लियर है, नोट कर लीजिएगा। AB इक्वल टू यानी कि height of tower, height of tower बच्चों 20 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 मीटर निकल के आया। तो मेन इस क्वेश्चन में जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वो ये है कि भाई सबसे पहली बात कि जब सन का एल्टीट्यूड टॉप पर है तो उस कंडीशन पर एंगल ऑफ एलिवेशन इस पोजीशन से शैडो की लेंथ छोटी होगी। जैसे जैसे एल्टीट्यूड डाउन होगा तो उस कंडीशन पर क्या होगा बच्चों, सन मतलब ऊपर पर नीचे जाएगा तो शैडो की लेंथ बढ़ जाएगी। तो जब 60 डिग्री था तब जो शैडो की लेंथ थी 30 डिग्री हो जाने पर शैडो की लेंथ 40 मीटर लॉन्गर हो गई आपके पास, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन में 40 मीटर गिवन था कि ये हमारे पास पोजीशन CD की इक्वल टू क्या है बच्चों, CD equal to 40 metre already given था। तो ये बेसिकली हमने यहां पर बच्चों अप्लाई कर दिया। क्लियर है? चलो तो एक बार राइट एंगल ट्रायंगल आपने ABD ले लिया, उसके रिस्पेक्ट में AB equal to BD square root 3। एक बार राइट एंगल ट्रायंगल ABC ले लिया तो BC equal to square root 3 AB या AB equal to BC upon square root 3, दोनों को इक्वल करके सॉल्व कर लो तो यहां से ये कंडीशन आ गई। चलो और CD की वैल्यू 40 पुट कर दी, 2BD equal to 40, solve करके BD आ गया, BD आ गया तो AB भी निकाल सकते हो। आ गया समझ में बच्चों? क्लियर है? जल्दी से बताइए, समझ में आ गया? नोट कर लो एक बार इसको। चलिए बच्चों क्लियर है यहां पर कोई भी डाउट? सिंपल, बढ़िया। आगे पर मूव करते हैं बच्चों नेक्स्ट में। अब जैसे कि ये वाला क्वेश्चन है, the angle of depression of the top and the bottom, ध्यान समझिएगा, एंगल ऑफ क्वेश्चन को समझिएगा बच्चों, the angle of depression of the top and the bottom of an 8 metre tall building from the top of a multi storied building are 30 degree and 45 degree. ठीक है बच्चों, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन आपके पास गिवन है। एक मल्टी स्टोरेड बच्चों सपोज करो आपके पास बिल्डिंग है जिसको हमने ए बी बोला है, ठीक है, और एक 8 मीटर टॉल बिल्डिंग सपोज करो आपके पास सी डी है जिसकी हाइट हमारे पास 8 मीटर गिवन है, ठीक है बच्चों।
The angle of depression of the top and the bottom of an 8 meter tall building from the top of a multi-storied building are 30 degree and 45. तो पहले ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन फॉर्म हो रहा है इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, ये आपके पास 30 डिग्री है, और उसके बाद बच्चों ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन फॉर्म हो रहा है इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है बच्चों, ये आपके पास 45 डिग्री है। किसके लिए? 8 मीटर टॉल बिल्डिंग के टॉप और बॉटम का। तो टॉप का है 30 degree angle of depression, bottom का 45 डिग्री, ठीक है बच्चों। Find the height of multi storied building, आपको ए बी की हाइट हमें फाइंड करनी है, हम इसको ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है बच्चों, इसको हम ज्वाइन कर देते हैं। Okay, and the distance between the two buildings, दोनों बिल्डिंग्स के बीच की डिस्टेंस। तो आपको यहां पर पहली बात तो मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग ए बी की हाइट फाइंड करनी है, और दूसरा कितनी डिस्टेंस पर है ये दोनों बिल्डिंग, ये आपको निकालना है। चलिए तो आइए बच्चों क्वेश्चन को हम समझते हैं। सबसे पहले अगर मैं सपोज करूं ये पॉइंट सी है, तो सी के साथ में अगर मैं ये एक हॉरिजेंटल लेवल ड्रॉ करूं, ये सपोज करो सी ई हो गया, ठीक है बच्चों, तो जितना एंगल ऑफ एलिवेशन ये डिप्रेशन ये है, उतना ही एंगल ऑफ एलिवेशन ये 30 डिग्री बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। सिंपल, जितना एंगल ऑफ डिप्रेशन है उतना ही एंगल ऑफ एलिवेशन यहां से 30 डिग्री बन जाएगा। तो अगर मैंने यहां पर ट्रायंगल ले लिया आपका ए ई बी, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि tan 30 इक्वल टू क्या बनेगा, tan 30 equal to A E upon में आपका सीई, अपॉन में आपका सीई, ठीक है बच्चों, ये चीज निकल के आ गया। ओके, और इधर से tan 30 हमारे पास वन अपॉन स्क्वायर रूट थ्री हो गया, और ये ए ई अपॉन में सीई। तो लिख सकते हो आप यहां पर बच्चों कि जो सीई है वो हमारे पास A E square root three metre के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। इसको पहले तो हमने ए ई बी ट्राइंगल से ले लिया, ठीक है, ट्राइंगल ए ई बी से आपको ये चीज निकल करके आ गई, ठीक है। अब अगर आप यहां पर सिमिलरली अगर ये एंगल ऑफ डिप्रेशन 45 डिग्री है तो ये एंगल ऑफ एलिवेशन आपका कितना बनेगा, 45 डिग्री। तो अगर मैं ध्यान से समझिएगा, ट्राइंगल ए बी डी की बात करूं, इन ट्राइंगल आपका ए बी डी, ठीक है बच्चों, तो tan 45 डिग्री जो बनेगा यहां पर आपका वो क्या बनेगा, हाइट ए बी हो गई बच्चों और बेस हमारे पास बी डी हो गया, बेस हमारे पास बी डी हो गया, ठीक है बच्चों। तो tan 45 एक्चुअल में क्या होता है, 1 होता है। तो इधर से क्या निकल के आएगा, ध्यान समझिएगा एक सेकंड, ठीक है। तो यहां से बच्चों क्या निकल के आएगा आपके पास, ये निकल के आएगा कि जो ए बी होगा वो आपका बी डी के इक्वल आएगा। ए बी इक्वल्स टू क्या आएगा बच्चों, B D. A B equal to आपके पास क्या आएगा हमारे पास, बी डी। अब आप समझिएगा बेसिकली जो बी डी है जो बीडी है वही तो एक तरीके से हमारे पास सीई भी होगा बच्चों, तो बीडी और सीई दोनों सेम ही तो होंगे, तो बीडी इक्वल टू आपके पास सीई होगा। ये कंडीशन यहां पर आपको याद रखनी है कि जो बी से डी की डिस्टेंस है वही सी से ई की, क्योंकि पैरेलल है तो ये डिस्टेंस पैरेलल में ये आपकी डिस्टेंस सेम रहने वाली है। क्लियर है? ये दोनों पैरेलल है तो इनके बीच की डिस्टेंस सेम रहेगी। चलिए अब आप देखिए, ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों अगर आप ए बी को देखो तो ए बी इक्वल टू क्या है, A B equal to A E plus में ई बी है, ए ई प्लस में आपके पास ई बी इक्वल टू आपके पास बी डी के। ठीक है बच्चों, अब आप देखिए ई बी हमारे पास अगर ये 8 मीटर है तो ये ई बी भी हमारे पास क्या होगा, 8 मीटर। तो ये हमने 8 पुट कर दिया, ए ई आपने एज इट इज लिखे रहने दिया। अब आप बी डी की बात करो तो बी डी इक्वल टू क्या, सी ई के, तो यहां पर हमने देखा कि सी ई इक्वल टू क्या आया, ए ई स्क्वायर रूट थ्री। तो बी डी इक्वल टू आपके पास क्या है बेटा, बी डी इक्वल टू आपके पास सी ई है और सी ई इक्वल टू आपके पास ए ई स्क्वायर रूट थ्री है, ए ई स्क्वायर रूट थ्री। अब आप बताइए अगर ए ई को उसमें लेके जाते हैं आर, आर एच एस में तो eight equal to A E square root three minus में आपका ए ई, ए ई को अगर आपने कॉमन ले लिया तो आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री माइनस में वन। तो बच्चों सॉल्व करके A E equal to eight upon में square root three minus one metre आ गया। ए ई की लेंथ कितनी आ गई बच्चों, एट अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री माइनस में वन। किसकी लेंथ समझ लीजिए, ए ई की लेंथ हमारे पास एट अपॉन में स्क्वायर रूट थ्री माइनस वन। आप चाहो तो इसको रेशनलाइज कर लो तो eight into square root three plus में वन, ठीक है, अपॉन में ये थ्री माइनस वन बनेगा तो बन जाएगा आपके पास फोर इंटू में स्क्वायर रूट थ्री प्लस में वन। ठीक है, आप चाहो तो रेशनलाइज करके इसको इस तरीके से भी ले सकते हो। क्लियर है बच्चों? तो फोर इंटू में स्क्वायर रूट थ्री प्लस में वन, ओके, फोर इंटू में स्क्वायर रूट थ्री प्लस में वन हमको निकल करके आ गया एई। अब अगर आपको एई मिल गया तो height of multi storied building, अच्छा height of multi storied building देखें, height of multi storey building क्या हो जाएगी बच्चों, सिंपल एई और प्लस में आपके पास ईबी, प्लस में आपके पास ईबी, तो ये बन जाएगा हमारे पास कितना, फोर इंटू में square root three plus one and plus में आपका एट। तो यहां से फोर कॉमन ले लो तो square root three plus one plus में टू, तो बन गया आपके पास से फोर इंटू में three plus square root three metre. क्या बन गया, फोर इंटू में three plus square root three metre. तो height of multi storied building हमारे पास फोर इंटू में three plus square root three metre हमारे पास निकल के आ गया। क्या आ गया बच्चों, फोर इंटू में three plus square root three metre हमारे पास height of multi storied building निकल के आ गया। क्लियर है, नोट कर लीजिए।
Four plus three, four into में three square root three metre height of multi storeyed building हमको निकल करके आ गया। क्लियर है? चलिए ओके, क्लियर है यहां पर, सिंपल। अब नेक्स्ट में अगर देखिए आपको उसके बाद ये पूछा गया था, बेसिकली आपने ये तो देखा ही था कि भाई जो ए बी आ रहा है वही हमारे पास बी डी के इक्वल है, तो बी डी भी बच्चों कितना आ जाएगा यहां से, बी डी भी हमारे पास फोर इंटू में three plus square root three metre, यानी कि डिस्टेंस बिटवीन टू बिल्डिंग्स, दो बिल्डिंग्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो भी आपके पास फोर इंटू में three plus square root three metre हमको निकल के आएगी। ठीक है बच्चों, तो ये दोनों बिल्डिंग के बीच की डिस्टेंस भी हमको निकल करके आ गई। तो इस तरीके से बच्चों आज की क्लास में हमने काफी सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व करे हाइट एंड डिस्टेंस पर बेस्ड। तो अगर आपने देखा कि जितने भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं आज हमने, वो सारे के सारे बहुत ही सिंपल थे, कुछ बेसिक बेसिक से कॉन्सेप्ट थे, मैंने हर एक पॉइंट पर पूरा हाईलाइट किया है कि यहां पर क्या फंसता है। तो अगर आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो जरूर से क्लास को लाइक जरूर से करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। एक क्वेश्चन बच्चों होमवर्क की फॉर्म पर दे रहा हूं, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, खुद से प्रैक्टिस करके लाइएगा। नेक्स्ट लेक्चर में बाकी के क्वेश्चन हम करेंगे, लेकिन उससे पहले बच्चों एक क्विज करते हैं। ठीक है, सारे बच्चे क्विज के लिए रेडी हो जाइए। कमेंट बॉक्स में अपना आंसर आप लोग लिख करके बताएंगे। A pole 6 meter high cast shadow 2 square root 3 meter long on the ground, then sun's elevation, सन का जो एलिवेशन होगा बच्चों वो क्या होगा आपको बताना है। जल्दी से बच्चों कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताइए कि सन का एलिवेशन क्या होगा। ए बी सी डी, जल्दी से बच्चों जो भी करेक्ट ऑप्शन है जल्दी से लिख करके बताइए कि सन का एलिवेशन यहां पर क्या बनेगा। A pole 6 meter high cast shadow of 2 square root 3 meter long on the ground, then the sun's elevation, sun का एलिवेशन क्या होगा बच्चों यहां पर आपको बताना है। तो जल्दी से बच्चों कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताइए। हो गया? अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, सभी बच्चों ने आंसर कर दिया। चलो पहले डिस्कस कर देता हूं फिर दूसरा क्वेश्चन लाएंगे। अगर आप देखिए कि पोल की हाइट है कितनी, 6 मीटर, शैडो की लेंथ कितनी है 2 स्क्वायर रूट 3 मीटर, सन का एलिवेशन पूछा है तो आप जान गए यहां पर कि हमें ये वाला एंगल चाहिए। हाइट गिवन है, बेस गिवन है, तो tan theta equal to 6 upon में 2 स्क्वायर रूट 3, ये बन गया आपके पास 3 अपॉन स्क्वायर रूट 3। इसको लिखोगे square root 3 into square root 3 upon में square root 3, cancel out square root 3। तो बताइए अगर tan theta square root 3 है, इसका मतलब थीटा क्या होगा 60 डिग्री, तो ये एंगल आपका 60 डिग्री। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो। क्लियर है? सभी बच्चों ने ये आंसर लिखा है, बहुत ही बढ़िया। जिन भी बच्चों ने option number A 60 degree comment box में लिखा है आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The angle of elevation of the top of a tower of a height 20 meter from a point on the ground is 30 degree. Find the distance of point from the foot of the tower. Tower के फुट से पॉइंट की डिस्टेंस को आपको बताना है बच्चों, ठीक है। तो ये आप सपोज कर सकते हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताइए। आपको एक तरीके से बीसी फाइंड करना है, सॉल्व करिए, आंसर बताइए।
सॉल्व करिए बच्चों, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर लिख करके बताइए क्या आएगा। कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे आंसर लिख करके बताएं कि बीसी की वैल्यू क्या आने वाली है। देखो बिल्कुल सिंपल है, सबने आंसर कर लिया, बहुत अच्छे। अगर हम देखें तो टावर की हाइट आपके पास 20 है, ठीक है, और 30 डिग्री का एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, परपेंडिकुलर बेस हमें निकालना है, तो tan 30 इक्वल टू क्या होगा, 20 अपॉन में बेस यानी कि बीसी। तो बताइए, तो बीसी इक्वल टू आएगा 20 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 मीटर, क्योंकि tan 30 की वैल्यू कितनी होती है, 1 अपॉन स्क्वायर रूट 3, तो 20 टाइम्स स्क्वायर रूट 3 मीटर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर, बिल्कुल सही। जिन भी बच्चों ने ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट किया आपका आंसर बिल्कुल सही है, तो option number C is the right answer. Clear है बच्चों? चलिए, तो आई होप सबने आंसर कर लिया, वेरी गुड बच्चों। तो इस तरीके से आपको डेली क्लासेस को देखना है। ये लेक्चर नंबर 1 था। लेक्चर नंबर 2 पर हम और भी स्पेशल प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सभी बच्चे लेक्चर नंबर 1 देख लिया है, लेक्चर 2 को भी जरूर से देखिएगा, आपके लिए चैप्टर बिल्कुल आसान हो जाएगा। क्लियर है? कहीं भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा, ठीक है बच्चों। और नेक्स्ट क्लास में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पर बेस्ड आपके डिस्कस करेंगे। तो thank you so much guys, और सभी बच्चे शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।